नमस्कार, Aarti ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मिक्स दाल। तो आइए देख लेते हैं। हमने चार दालें लिए हैं, मूंग दाल, साबुत मसूर और चना दाल और उड़द दाल। आपके पास जितनी दालें हों आप सब मिला लें। अब हम इन्हें एक साथ एक बाउल में मिक्स करेंगे। उसके बाद इन्हें कुकर में धोकर लगा लेंगे। चार, पाँच, छः जितनी भी दालें हों उतनी ही स्वादिष्ट दाल बनेगी। और ये हमने दाल धोकर कुकर में ले ली है। इसमें हम डालेंगे पानी जितना कि हमें चाहिए। और इसमें सिर्फ हम डालेंगे हल्दी पाउडर, नमक और आम की खटाई। बहुत ही सिंपल, बहुत ही आसान। ये रही खटाई। बहुत सिंपल और आसान तरीके से दाल बनती है। अब हम इसमें ढक्कन लगाकर इसमें पाँच से छः सीटी आने तक इसे हम गैस पर चढ़ा देंगे। और दाल हमारी अच्छे से पक चुकी है, जितना कि इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है। और हम दाल फ्राई कर लेंगे और गैस ऑन करके हमने इस पर इसे भगोने में हम फ्राई करेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके बताएँ। इसमें सारे ही आपको विटामिन मिलेंगे। दाल का जितना प्रोटीन है सब एक साथ मिक्स करके टेस्ट भी आता है और फ़ायदे भी। हमने इसमें डाला है सरसों तेल और अब इसमें डालेंगे हम जीरा और लाल मिर्च ले ली है हमने, लहसुन। और तेल हमारा हो चुका है, हमने इसमें डाल दिया जीरा। उसके बाद डालेंगे लहसुन। लहसुन अच्छे तरीके से हम जब तक कि अच्छा कलर नहीं आ जाता लहसुन में। अब लहसुन हमारा हो चुका है, इसमें हमने डाल दी हींग और लाल मिर्च। तड़का हमारा ऑलमोस्ट रेडी है। अब इसमें हम डालेंगे दाल। आप देख सकते हैं कितने सिंपल तरीके से दाल बनती है और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट होती है। प्लीज़ एक बार बना के इसे ज़रूर ट्राई करिए। और ये हमारी दाल तैयार हो गई, मिक्स दाल। चावल, रोटी, किसी भी चीज़ के साथ इसे आप खा सकते हैं। प्लीज़ एक बार बना के ज़रूर इसे ट्राई कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये दाल कैसी लगी। हमारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।